तो Jujutsu Kaisen का चैप्टर 253 आ चुका है एंड इस चैप्टर को रीड करने के बाद डेफिनेटली आप लोग ये कहने वाले हैं कि सुकुना ने Jujutsu Kaisen को ऑलमोस्ट खत्म कर दिया है एंड अब Sukuna Jujutsu Kaisen की एंड की ओर जा रहा है, जहां पे हमें सुकुना जीते हुए दिखाया जा रहा है। वेल, यहाँ पे सुकुना ब्लैक फ्लैश भी चढ़ता है माकी को, which is probably हमने सुकुना को पहली बार करते हुए देखा है। In fact Sukuna god of the sorcery है, बट स्टिल ब्लैक फ्लैश उसने अभी पूरे एंटायर सीरीज में पहली बार यूज किया है, जस्ट लाइक गोजो ने सुकुना के खिलाफ किया था। वेल, चैप्टर काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है, सो बिना किसी देरी के हम डायरेक्ट चैप्टर की ओर देखते हैं। सो इस चैप्टर की शुरुआत होती है एक फ्लैशबैक से, जहां पे हमें मेमे, कुसुकाबे एंड गोजो बैठे होते हैं एंड वो एक टॉपिक को डिस्कस कर रहे होते हैं। वो ये डिस्कस कर रहे होते हैं कि सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट ग्रेड वन सॉर्सरर कौन है, जहां पे मेमे ये कहती है कि मुझे लगता है कि कुसुकाबे ही सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट ग्रेड वन सॉर्सरर है। फिर नानामी अपना ओपिनियन देता है कि हाँ, मुझे भी ये लगता है कि कुसुकाबे ही अपना सबसे बेस्ट सॉर्सरर है ग्रेड वन में। फिर गोजो बोलता है कि यस, I also think कि कुसुकाबे ही नंबर वन ग्रेट सॉर्सरर है, बट अगर हम टॉप थ्री क्लैंस को हटा दें, अब टॉप थ्री क्लैंस आप ऑलरेडी जानते होंगे, Zenin clan, Gojo, Gojo's clan. And यहाँ पे कुसुकाबे देख के थोड़ा सा शर्मा जाता है एंड थोड़ा सा खुश होता है कि हाँ, बट हो सकता है हम मुझसे भी ज्यादा कोई ताकतवर हो। अब अगले सीन में हमें सुकुना वर्सेस माकी की फाइट कंटिन्यू दिखाई जाती है, जहां पे सुकुना का एक ही तरीका है माकी को हराने का कि वो उसकी कटाना से कोई भी डैमेज ना ले। तो जब भी माकी अटैक कर रही होती है, सुकुना काइंड ऑफ उसकी तलवार को पकड़ने की कोशिश कर रहा होता है। ये दोनों अपनी फाइट को कंटिन्यू रखते हैं एंड ये लोग सड़कों पे उतर आते हैं एंड एक दूसरे के ऊपर कार फेंक रहे होते हैं। सुकुना इस चीज का एडवांटेज उठा के कारों के बीच से गैप निकालने की कोशिश कर रहा होता है ताकि वो माकी के ऊपर एक स्नीक पीक अटैक कर पाए। माकी को भी समझ में आ जाता है कि सुकुना क्या चीज की कोशिश कर रहा है, तो वो उस सारे कार्स को डॉज कर रही होती है ताकि वो अपना बैलेंस लूज ना करे, बट अनफॉर्चुनेटली वो कर देती है क्योंकि इतनी सारी कार उसके साथ एक साथ फेंकी जा रही थी कि माकी का भी थोड़ा सा बैलेंस लूज हो जाता है। इस चीज का एडवांटेज उठा के सुकुना अपना डिसमेंटल स्लैश माकी के ऊपर कर देता है एंड इसके कारण से माकी एक बिल्डिंग को तोड़ के गिरती है एंड सुकुना अपना फिनिशिंग ब्लो देने जा ही रहा होता है ताकि माकी का एंड हो, बट एकदम से उस फाइट के अंदर इनो उतर जाता है। अब इनो मत बोलना कि कौन है, इनो कुसुकाबे का चेला। बट सुकुना तब भी मैनेज कर लेता है माकी को थोड़ा सा हिट करने में, बट वो टेक्निक पूरी नहीं हो पाती क्योंकि इनो एंटर कर लेता है एंड इनो अपनी टेक्निक को यूज ही करने वाला होता है, बट सुकुना इस चीज को फिगर आउट कर लेता है एंड अपने डिसमेंटल स्लैश को यूज करके एंड इनो के ऊपर लात मार के इसको पूरी फाइट से ही बाहर कर देता है। बट सुकुना इस चीज को नोटिस करता है कि इनो के पास नानामी का स्पेशल ग्रेड ब्लेड नहीं है, which means कि ये ब्लेड किसी और के पास है एंड वो मेरे ऊपर गारंटी स्नीक पीक अटैक करेगा। एंड सुकुना बिल्कुल तैयार होता है उस चीज के लिए एंड कुछ ही सेकंड बाद कुसुकाबे उतर जाता है उस फाइट पे एंड वो नानामी का थ्री सेवन रेशियो वाला अटैक उस पर यूज करता है। बट सुकुना को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि वो ऑलरेडी प्रिपेयर हो गया था इस चीज के लिए। एंड सुकुना कुसुकाबे को पकड़ता है एंड बिल्डिंग तोड़ के दूर फेंक देता है ताकि वो माकी से अकेले लड़ पाए। अब माकी एंड सुकुना साथ में खड़े होते हैं एंड माकी ये चीज नोटिस करती है कि अगर हम चलो मान भी लेते हैं कि यूटा अपने फेटल इंजरी से वापस आ भी जाता है लड़ने के लिए, तो तुम्हें क्या लगता है कि सुकुना प्रिपेयर नहीं होगा? माकी को मालूम है कि ये फाइट ज्यादा लंबी नहीं खींच सकती, क्योंकि इस फाइट को एंड करना काफी जरूरी है, क्योंकि धीरे धीरे करके सुकुना और भी ज्यादा अपनी टेक्निक्स को रिवील कर रहा है, जिसके कारण से हम लोगों के पास इतना फिगर आउट टाइम ही नहीं है कि हम इनसे बच पाए। माकी ये डिसाइड करती है कि मैं इस फाइट को यहीं पे खत्म करूंगी। एंड एकदम से हमें एक एडिटर का नोट आता है एंड वो बताता है कि सुकुना अभी कितने टाइम से लड़ रहा है। पहले उसने गोजो सातोरू से लड़ा, उसको हराया, फिर काशिमो से लड़ा, उसको हराया, फिर यूटा से लड़ा, उसको हराया, फिर इतादोरी यूजी से लड़ा, उसको हराया, एंड अब फाइनली माकी लड़ रहे हैं। बट थ्रू आउट द जितनी भी फाइट सुकुना ने लड़ी, वो सबसे ज्यादा एक्साइटेड, सबसे ज्यादा जिस चीज में उसको मजा आया वो है माकी के साथ लड़ने में। एंड इस चीज का सिंपल एक्सप्लेनेशन ये है कि माकी कोई भी सॉर्सरी यूज नहीं करती, वो कंप्लीटली फिजिकल स्टेट्स पे बिलीव करती है एंड उस पे हेवनली रिस्ट्रिक्शन है, जिसके कारण से वो कोई कर्स एनर्जी यूज नहीं कर पाती, जिसके कारण से सुकुना को ये चीज देख के वो बहुत ज्यादा डिस्माइस होता है कि ऐसा भी कोई है जो मुझे चैलेंज कर सकता है without having zero curse energy. तभी सुकुना एंड माकी की फाइट कंटिन्यू हो जाती है and Maki tons of block of building Sukuna के ऊपर फेंक रही होती है, बट सुकुना की स्पीड इतनी ज्यादा तेज होती है कि वो ब्लॉक से इतनी तेज दूर हटता है एंड माकी का मुंह पकड़ के बिल्डिंग के बाहर फेंक देता है। सुकुना ये बताता है कि मुझे ये चीज जाननी है कि हम दोनों में से कौन जीतेगा, वो जिसको सॉसरी की सबसे ज्यादा महारत हासिल है, जिसे सॉसरी के लिए वो जिंदा हुआ है, एंड दूसरा वो जिसपे कोई भी सॉसरी नहीं है, सिर्फ कंप्लीट मांस का टुकड़ा। सुकुना ये बोलता है कि तुम्हारी एग्जिस्टेंस सॉसरी के लिए एक बहुत ही बड़ा मजाक है, तो इस फाइट का विजेता वही निकल के आएगा जो वर्दी होगा। एंड तभी माकी बिल्डिंग से नीचे गिर रही होती है एंड माकी सोचती है कि now it's time कि मैं सुकुना को अभी तलवार से स्टैब कर दूं, बट सुकुना उस तलवार को पकड़ लेता है एक हाथ से, एक हाथ से माकी को पकड़ता है एंड अपने एक हाथ में ब्लैक फ्लैश बनाता है एंड डायरेक्ट माकी के पेड़ पे जड़ देता है, जो कि इतना तेज इंपैक्ट होता है कि माकी उस सीन के बाद दिखती ही नहीं है। एंड ऐसा पहली बार हुआ है अभी तक के पूरे Jujutsu Kaisen पे, जहां पे ऑलमोस्ट 252 चैप्टर आ चुके हैं, बट ब्लैक फ्लैश सुकुना ने पहली बार यूज किया है। एंड ऑफ कोर्स सुकुना इस चीज कहने के बाद वहां खड़ा हो जाता है एंड ऊपर की टॉप की बिल्डिंग पे कुसुकाबे होता है। वो ये चीज नोटिस करता है कि क्या बाकी लोग कहाँ गए। वो ये कह रहा होता है कि ना मुझे यूजी दिखाई दे रहा है, ना मुझे चोजो दिखाई दे रहा है, एंड माकी तो अभी यही थी, वो कहाँ चली गई। बट कुसुकाबे कहता है कि that means कि अब यहाँ पे कोई नहीं बचा सिर्फ मेरे अलावा, और तुम कह रहे हो कि मैं इस बीच से लड़ूं वो भी अकेले। इवन कुसुकाबे ये कहता है कि मेरे पे जीरो चांस है सुकुना से जीतने के लिए, बट क्योंकि हम इस फाइट को इतना ज्यादा कंटिन्यू रख चुके हैं, इतना ज्यादा आउटपुट, इतना ज्यादा हमने इस फाइट को दिया है सुकुना को हराने के लिए, तो I think मुझे ट्राई जरूर करना चाहिए। एंड इस पैनल के साथ जहां पे कुसुकाबे वर्सेस सुकुना की फाइट हो गई अगले चैप्टर में, ये चैप्टर इसी क्लिफ हैंगर के साथ खत्म हो जाता है। I be honest, it is a bang chapter, क्योंकि सुकुना ने फाइनली चीजों को लेना थोड़ा सा सीरियस कर दिया है, क्योंकि अभी तक जब से सुकुना ने अपना फाइनल फॉर्म निकाला है वो चीजों को इतना सीरियसली नहीं ले रहा है एंड अब उसने उस चीज को सीरियस लेना चालू कर दिया है एंड आप जुजुत्सु ऑलमोस्ट अपने एंड पे है क्योंकि कोई और बचा नहीं है। इनफैक्ट हो सकता है अगले चैप्टर में हमें यूटा भी दिखाया जाए, जैसा कि प्रॉब्ली हो सकता है यूटा हील करके आ जाए। नाउ लेट्स सी कि इस फाइट का क्या आउटकम निकल आता है, क्या कुसुकाबे वाकई में कुछ डैमेज इन्फ्लिक्ट कर पाएगा सुकुना के ऊपर, ये तो वक्त बताएगा। So make sure to like and subscribe to the channel क्योंकि मैं ऐसा Jujutsu Kaisen का कंटेंट लाता रहता हूँ। So I see you on the next one. Thanks for watching. Sayonara.